दोस्तों आज हम nonverbal reasoning series के part 9 देखने वाले हैं जिसमें की सरंखला डिसकस करेंगे सरंखला जैसे की series होता था नंंबर सिर्इज वैसे ही nonverbal travelling में भी series का एक chapter है जिसमें की पूरा एक series चलता है जैसे की number series चलता है ये परिष्ण आक्रिती है ये उत्तर आक्रिती है इसमें एक सीरीज दिया यहां से पहले स्टेप यह था दूसरा यह हुआ तीसरा यह चौथा यह तो एक सीरीज चल रहा है डायग्राम में तो हमें अगला सीरीज क्या होगा इसका अगला स्टेप में क्या डायग्राम आएग कोने वाला हट गया फिर अगले डाइग्राम में यह देखे चार कम किसमें हो रहा है सी में क्या है थौच्छ है तो उसका अगला वाला पूछता तो यह नमबर आंसर हो जाता उम्मीद करता हूं दोस्तों दूसरा क्वेशन देखान है अब यह पाve camera किती है की यह हमारा पहला वाला परशना कर यह किया है दोनहों तो सेम इसमें कुछ चेंजels नहीं किया गया है इस सेकेड़ वाले में क्या कर दिया तिरी भूज नीचे आ गया और सर्कल ऊपर चला गया उसके अगले स्टेप मैं क्या है इसको सेम रखा गया देखिए सर्कल और तिरीभूज जैसा था वैसा ही है पिछले वाले डायग्राम का लेकिन इन दोनों को इंटरचेंज कर दिया लेवाले स्टेप में ऊपर क्रॉस नीचे चतुर्भुज और यहां पर क्या होना चाहिए जैसा दिया है वैसा ही यह हमारा होगा आंसर तो ऐसा किस डायग्राम में कोशन में हमें लिए यह हमारा तक प्रिष्य और यह इसका अगले स्टेप में क्या है ये क्या है तिरी भुज है अंदर का नया आकृति बन रहा है तिर्भुज जो अंदर था वो बाहर आ जाएगा और उसके अंदर क्या बनेगा एक नया आकरिती बन जाएगा इसके बाद क्या है यहां पर चतुर भुज अंदर है तो चतुर भुज क्या आ गया बाहर आ गया और उसके अंदर एक नया आकरिती है इसी तरह यहां पर क्या हो वाला ता एक दो तीन दिख रहा है वीसे और डिंप करता हूं दोस्तों समझें आ गया गाऊगा चलिए नेक्स्ट कोशन देखते हैं अब इसका अगला स्टिप क्या है वो देख लेते हैं तो क्या हुआ यह चुका था एक दो जब दो घ्लatt तीन शहाया चार भालतीन चार खाना आगे दूसरा है फिरलर यह गंटे का Sig और यह आएंगा तो किसमें आ रहा है यह number में तो हमारा answer क्या हो जाएगा यह number चले नेक्स्ट question देखते हैं अब यह 5 बा कोशन है इसको अच्छे समझे कैसे करना है अब देखिए यह पहला वाला क्या हुआ पहले वाले में 5 प्लस है अगले वाले में क्या हुआ 5 प्लस से 1 प्लस कम हो गया औ और 2 प्लस बचा उसके अगले वाले में क्या होगा दोस्तों चार डार्क पॉइंट होगा बीच में प्लस रहेगा तो हमारा answer क्या हो जाएगा इसा कौन सा है सी नंबर तो हमारा answer सी नंबर चले नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं अब यहां से च्छटा नंबर कोश्चन है कि her eyes उसके लाइन जो है बढ़ा दिया उसके अगले वाले में क्या होगा दोस्ते एक लाइन और बढ़कर बंड़ेगा इसके अगले वाले में क्या होगा वो किसमें दिख रहा है यह हमारा DAt डी नंबर हमारा क्या हो जाएगा अंसर हो जाएगा उम्मीद करता हूं दोस्ता आप लोग को समझ में आ रहा होगा चलिए नेक्स्ट कोशन देखते हैं अब दोस्ते सात्मा कोशन है देखिए कैसे कर रहा है इसमें क्या किया देखिए अधिया हम एक स्टेट लाइन मानें त गरी के उल्टा दिशन में ऐसे 45 भूमा फिर 45 भूमा मतलब पिर ऐसे आया यह अगला से देखिए इसके बाद फिर 45 घुमें गौमें और यह आ गया फिर 45 दीगरी खाल जाएगा यह फिर 45 भूमें को जाएग यह स्टेट लाइन आ जाएगा ठीक है यह तो हम्में B पता चल गई क्यों सा दिख रहा है आपको दोस्तो यह और धी डिख रहा है अगला हमें पता नहीं चलता है इं दोनों कौन सा अंसर होगा तो इस हिस्से में छाओ यह उपर वाले हिस्से में अगले वाले मेंlica तो आप को समझना चाहिए कि इसी टाइफ की कोश्चन आता है ज्यादा टफ नहीं रहता बस क्या होता है हमें थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ता है आप थोड़ा सा प्रेक्टिस करेंगे तो आपको समझ में आ जाया और इस टाप कोश्चन कभी आपसे मिस नहीं होगा अब देखी यहां पर क्या हो रहा है यह पहले क्या था एक लाइन था उसके बाद दो लाइन हुआ फिर तीन लाइन फिर चाल लाइन इसका अगला मतलब क्या होगा पांच लाइन होगा एक दो तीन चार प आप लाइन होगा तो देखिए हम नहीं निकाल सकते तो फिर से हम दूसरा स्टेप देखते हैं देखी पहले क्या था यह उपर पॉइंट था फिर क्या आ गया बीच में आ गया मतलब आगला स्टिन में और एक एरो वाला लाइन ओ एड हो गया ठीक है समझ में आःट कि एर ठाइब तरह आधा नीच आगया थिकलव मतलब एक बार 나쁜 नीचे आगया उपर पॉइंट नीचे आ घाएंगी एक एरो का लाइनद बढ़ जाएगा श्क Spit होगा दोस्तों पहले देखिए पहले यहां से क्या बढ़ा एरो का लाइन फिर पॉइंट का लाइन बढ़ा अगला वाला क्या हो जाएगा दोस्तों पॉइंट का लाइन बढ़ेगा और क्या हो जाएगा तीनों. उपर हो जाएगा अगला स्टिप यह मतलब अगला अगला स्टप्प लाइन वह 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 सबनुत उपर ही रहेगा मतलब तीन ऊपर किसमें किसमें 1 2 3 3 में दिख रहा है उपर दुस्तों यह थो ये अरो जाएगा हो जा लाइन इ planner का यहां पर पॉइंट वाला जो पॉइंट था वो आधा नीचे आया हाँ फिर क्या आया दूसरी उसमें एरो नीचे आया हाँ आप अब यहां पर होगा हमारा इसका अगला एस्टिप क्या बी नंबर में देखिए तीनों पॉइंट तोपर है और हाप आप जो है नीचे आया है तो महरा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ बी बीच में लाइं तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों ये डी नंबर उम्हेद करता हूँ दोस्ते समझ में आगया चले नेक्स्ट कोशन देखते हैं अब दूस्ते 10 दसमा कोशन है देखें इसमें क्या सीरीज सिरीज चल रहा है क्या श्रंकला चल रहा है आ चुका है दोश्थो będzie क्म छरेज सिरीज चल रहा है जासे की यहां तृक्ष यह नीचे आया exercise फिर यहां जोन चाहिआज स्टेफ में पिर यहां गया अगला स्टेप में कि सको भी हें उपर वाला ब अब एक चीज़ और देखी जब यहां से का करके की यहां पलट जब्सक्राइब यह आता है तो यहां अरव देखिए यहां से बनेगा ऊपर त्रिंग रहेगा तो यहां पर था वही वैसा ही है तो उसको क्या करना पड़ेगा पलटाना पड़ेगा वह कहां होगा दी नमबर तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस वीडियो से आपको